तो दिमाग में कीड़ा एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है। अब ऐसा नहीं है कि हमने कीड़ा खा लिया, वो पेट में चला गया और पेट से दिमाग में चला गया, ऐसा नहीं होता। जो पत्ता गोभी रहती है वो एक फ्लावर की तरह रहता है, वो ज़मीन से उगती है। तो उसमें अगर क्लीनलीनेस नहीं रही, उसके ऊपर किसी जानवर ने यूरिन पास की हो या स्टूल पास की हो जिसमें अंडे हो, तो ये पत्ता गोभी पर अंडे रह जाते हैं। अब जब हम एक पत्ता गोभी खाते हैं जो प्रॉपरली वॉश नहीं हो, प्रॉपरली कुक नहीं हो, तो ये इस तरह के अंडे हमारे पेट में जाते हैं। तो ये दिमाग का जो कीड़ा है, जो आप जिसको बोलते हैं Neurocysticercosis या ब्रेन वर्म इन्फेक्शन, ये एक्चुअल कीड़ा खाने से नहीं होता है, ये हमारे फ्रूट्स वेजिटेबल्स पे जो छुपे हुए अंडे हैं उसकी वजह से होता है।
नमस्कार, Sehatnama देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत। सबसे पहले गुजारिश, Sehatnama को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। और आज बात करने जा रहे हैं, पत्ता गोभी खाने से क्या दिमाग में कीड़ा घुस जाता है? शायद ऐसा होता है, इसी पर आज बात करते हैं। दिमाग में कीड़ा होना क्या होता है, लक्षण क्या होते हैं और इलाज क्या है। dr. Sumeet Dhawan जी हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। सो डॉक्टर सुमीत, दिमाग में कीड़ा होना कोई बीमारी है, होता कैसे, दिमाग में कीड़ा कैसे चल जाता है?
राइट। तो दिमाग में कीड़ा एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है। अब ऐसा नहीं है कि हमने कीड़ा खा लिया, वो पेट में चला गया और पेट से दिमाग में चला गया, ऐसा नहीं होता है। आमतौर पे होता है ये कच्चा खाने की वजह से, आमतौर पे कच्चे पत्ता गोभी की वजह से होता है। बेसिकली क्या होता है, जो पत्ता गोभी रहती है वो एक फ्लावर की तरह रहता है, वो ज़मीन से उगती है। तो उसमें अगर क्लीनलीनेस नहीं रही, उसके ऊपर किसी जानवर ने यूरिन पास की हो या स्टूल पास की हो जिसमें अंडे हो, तो ये पत्ता गोभी पर अंडे रह जाते हैं। अब जब हम एक पत्ता गोभी खाते हैं जो प्रॉपरली वॉश नहीं हो, प्रॉपरली कुक नहीं हो, तो ये इस तरह के अंडे हमारे पेट में जाते हैं, पेट से वो पूरे शरीर में जाते हैं, पूरे शरीर मतलब हमारे आँखों, मसल्स और ब्रेन में फैलते हैं और वहाँ जाके कीड़े बढ़ते हैं और उस तरह फिर ब्रेन में ये कीड़ा बड़ा होता है और उस उसके लक्षण फिर दिमाग में या आँखों में या मसल्स पे आने लगता है।
तो क्या सिर्फ ये, यही एक पत्ता गोभी ही रीजन है?
सबसे मोस्ट कॉमन रहता है पत्ता गोभी, लेकिन किसी भी तरह के फ्रूट्स या वेजिटेबल्स जो अनवॉश्ड, अनकुक्ड, अनक्लीन रहे, ये साफ नहीं रहे, पूरी तरह कुक नहीं किए, पूरी तरह हीट नहीं किए, वो उसकी वजह से हो सकता है।
जो जमीन पर उगते हैं, अ, फल सब्जियां।
बिल्कुल, बिल्कुल। तो ये दिमाग का जो कीड़ा है, जो आप जिसको बोलते हैं Neurocysticercosis या ब्रेन वर्म इन्फेक्शन, ये एक्चुअल कीड़ा खाने से नहीं होता है, ये हमारे फ्रूट्स वेजिटेबल्स पे जो छुपे हुए अंडे हैं उसकी वजह से होता है।
अच्छा, वो पेट से दिमाग में कैसे पहुंच जाता है?
राइट। जब हम खाना खाते हैं, ये पार्शियली कुक्ड फूड या अनकुक्ड फूड, तो ये हम ये खाना है, इसके अंडे पेट में जाते हैं, फिर खे-, पेट से वो ब्लड स्ट्रीम में जाते हैं, हमारे ब्लड वेसल्स में जाते हैं और फिर ब्लड वेसल्स से पूरे शरीर में फैल जाते हैं। अब ये पूरे शरीर से कहीं भी फैल सकते हैं, मतलब मसल्स में फैल सकते हैं, आइज़ में फैल सकते हैं, आइज़ के मसल्स में फैल जा सकते हैं या ब्रेन में फैल सकते हैं, कभी कभार लिवर में भी फैलते हैं किस Parasitic infection.
हम्म, तो, अ, पता कैसे चलता है? कोई लक्षण होते हैं पर्टिकुलर?
अब सबसे कॉमन होता है, है ब्रेन में। तो ब्रेन में लक्षण अगर किसी को कीड़ा होगा तो सिर दर्द आ सकता है, चक्कर आ सकते हैं, फिट्स आ सकते हैं, जो कि सबसे कॉमनेस्ट लक्षण है। कभी कभार डबल दिख सकता है, पैरालिसिस हो सकता है, स्ट्रोक हो सकता है, फेंटिंग अटैक्स हो सकता है, या अदर लेस कॉमन सिम्टम्स है।
और ये कितना फ्रीक्वेंट होता है?
ये अगर आप इंडिया में देखा जाएगा तो फिट्स के तीन सबसे मेन कारण रहता है। एक रहता है दिमाग में कीड़ा मतलब ब्रेन वर्म इन्फेक्शन, दूसरा रहता है हेड इंजरी और तीसरा रहता है दिमाग में अलग तरह के इन्फेक्शंस जो बच्चों को होते हैं। तो तीन most common causes of seizures में ब्रेन वर्म इन्फेक्शन इंडिया में होता है।
हम्म, तो नहीं, फ्रीक्वेंट मेरा ये भी आ, आ, सवाल था कि जो ये जो सिम्टम्स हैं ये कैसे नज़र आते हैं? हफ्ते में एक दिन में कितनी बार या हफ्ते में या महीने में?
राइट। अब ये अब ये सिम्टम्स अचानक आ सकते हैं, कभी भी अचानक सिर दर्द हो गया या फिट्स आ गए।
कैसे पता चले कि ये
कभी भी किसी को भी फिट्स आए तो हम इसमें ब्रेन स्कैन करते हैं और ब्रेन स्कैन के जरिए सीटी स्कैन या एमआरआई के जरिए हमें पता चलता है कि आपके दिमाग में इन्फेक्शन है और उसके लिए फिर एकदम फर्दर टेस्टिंग करते हैं कंफर्मेशन के लिए।
हम्म, फिर इलाज क्या शुरू करते हैं?
जिसे राइट,
नहीं, आप पहले तो आप टेस्ट करते हैं, टेस्ट से पता चल जाता है, दिख जाता है कि उस कीड़ा है वो।
बिल्कुल जी, बिल्कुल बिल्कुल। टेस्ट सबसे बेस्ट रहता है एमआरआई स्कैन। एमआरआई बहुत हाईली एक्यूरेट ब्रेन स्कैन है जिसमें हम किसी भी तरह का इन्फेक्शन डायग्नोज कर सकते हैं। तो किसी को भी फिट्स या बहुत ज़्यादा सिर दर्द या लंबा सिर दर्द है, उनका हम ब्रेन स्कैन करते हैं और उसमें डिटेक्ट हो जाता है। सो एमआरआई की कैरेक्टरिस्टिक्स देख के हमें 99% श्योर हो जाता है कि, कि आपका डायग्नोसिस क्या है। फिर भी उसे कंफर्म करने के लिए कुछ ब्लड टेस्ट होते हैं जिसको बोलते हैं एनसीसी सीरोलॉजी, मतलब जो एक सिंपल ब्लड टेस्ट है। हम चेस्ट एक्सरे करते हैं ताकि वो इन्फेक्शन कहीं और तो नहीं है, और एक पेट का अल्ट्रासाउंड करते हैं कि उसे और कहीं जगह पे इन्फेक्शन तो नहीं है।
ओके, अब टेस्ट हो गया, पता चल गया कि दिमाग में कीड़ा है, इलाज क्या होता है?
अब इलाज इसमें होता है, डिफरेंट तरह के मेडिसिन होते हैं। अब तीन तरह के मेडिसिन हम इसमें देते हैं। एक कीड़े को मारने की दवा, दूसरा कीड़े की वजह से जो सूजन है जिसको बोलते हैं इडिमा, उसको देने की दवा, और तीसरा रहता है फिट्स की दवा। अब ये तीन अलग-अलग तरह की दवाइयाँ चलती है। जो सूजन कम करने की दवा रहती है स्टेरॉइड्स, जो हम देते हैं दो से चार हफ्ता। कीड़े मारने की दवा जिसे हम बोलते हैं एल्बेंडाजोल, वो अंदाज़ा दो से चार हफ्ते देते हैं। कभी कभार कुछ कुछ सिचुएशंस में जब बहुत सारे कीड़े होंगे तब हम प्राजिक्वांटल नाम की दवा भी देते हैं। और तीसरा रहता है सीजर्स की दवा, फिट्स की दवा, जो हम कॉमनली डिफरेंट डिफरेंट मेडिसिन जैसे कि फिनिटोइन, लेवेट्रिसेटाम या वैल्प्रोइक एसिड मेडिसिन यूज़ करते हैं, depending on the age group and type of seizures, जिसके बेस पर डिपेंड करता है।
हाँ, लेकिन ये सारी दवाएं डॉक्टर की सलाह के बाद ही लेनी चाहिए।
कोई भी दिमाग की दवा विदाउट प्रिस्क्रिप्शन अवेलेबल रहेगी नहीं। इसके डिफरेंट डोज रहते हैं, रेजिम रहते हैं, जो आपको डॉक्टर प्रॉपरली गाइड करेंगे।
हम्म,
ये दवाइयाँ कुछ कुछ दवा जो रहती है लंबी चलती है। सीजर्स की दवा कम से कम एक साल चलती है, कभी कभार और भी लंबी चलती है, दो से तीन साल भी कभी कभी चलानी पड़ती है।
अगर ये सिम्टम्स आ रहे हैं जो आपने बताया कि दिमाग में कीड़ा होने की, उन पर अगर ध्यान ना दिया जाए तो कितना खतरनाक हो सकता है?
अगर आप इलाज नहीं करेंगे, प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं लेंगे तो कीड़ा पूरी तरह ख़त्म नहीं होगा। अगर कीड़ा पूरी तरह ख़त्म नहीं होगा तो आपको बार बार फिट्स आएंगे। अगर आपको बार बार फिट्स आए तो आपकी लाइफस्टाइल में बहुत सारे प्रॉब्लम्स आने लगेंगे। आप अपना वर्क नहीं कर पाएंगे, ड्राइविंग करना रिस्की हो जाएगा, आप एडवेंचर स्पोर्ट्स किसी भी तरह का चीज़ नहीं कर सकते हैं। तो बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस आने लग जाते हैं लाइफ में अगर आप प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं लेंगे तो।
और ये किसी भी एज में, छोटे बच्चों को भी हो सकता है, बड़ों को भी हो सकता है, बुजुर्गों को भी हो सकता है, और सारा फूड से रिलेटेड है।
किसी को भी हो सकता है, छोटे बच्चे बिल्कुल प्रॉपरली कुक्ड फूड ना ना लेने की वजह से किसी को भी ये सिम्टम्स या सीजर्स या हेडेक इस तरह का लक्षण हो सकता है। आ, देखा गया है कि कभी कभार छोटे छोटे बच्चे जो एक डेढ़ साल के हैं, जिन्होंने अभी जस्ट खाना शुरू किया है, उनको भी सीजर्स आते हैं। उनका कारण रहता है कि बच्चे मिट्टी में खेलते रहते हैं, मिट्टी में इसी तरह के अंडे रहेंगे, वो हैंड वॉश नहीं करेंगे और फिर उसी हाथ से खाना खाएंगे। तो क्या होता है, गंदे हाथ से खाने की वजह से ये अंडे आपके पेट में चले जाते हैं और इसकी वजह से फिर ब्रेन वर्म इन्फेक्शन या पेट में वर्म इन्फेक्शन भी हो सकता है।
अच्छा, अब ये बताइए कि क्या प्रिकॉशंस लिए जा सकते हैं, क्या प्रिवेंशन, कैसे बचाव कर सकते हैं?
अब प्रिकॉशन में सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है हैंड हाइजीन। हैंड हाइजीन मतलब जब आप खाना बना रहे हो, खाना बनाने से पहले प्रॉपरली खुद के हैंड वॉश कीजिए। बच्चों के लिए काफ़ी बार बच्चे बाहर मिट्टी में खेलते हैं तो उनका भी हर बार जब वो खेल के आएंगे, खाना खाएंगे, उस उस टाइम उनका हैंड वॉश करना ज़रूरी है। दूसरा, सब्जियों को प्रॉपरली वॉश करें, गर्म पानी में वॉश करें, अच्छे से बॉईल करें और फिर ही यूज़ करें। अब तीसरी प्रॉब्लम आती है स्ट्रीट फूड में। अभी हमें पता नहीं कि जो आप स्ट्रीट फूड खा रहे हैं, सबसे कॉमन हम जो भी चीज़ नूडल्स खाते हैं, बिल्कुल अगर प्रॉपरली कुक नहीं किया रहेगा, प्रॉपरली वॉश नहीं किया रहेगा,
नूडल्स खाते हैं, उसमें पत्ता गोभी होती है और वो वो होती भी थोड़ी कच्ची है, मतलब हाफ कुक्ड होती है, तो वो भी खतरनाक है।
बिल्कुल। अगर प्रॉपरली कुक नहीं की होगी, प्रॉपरली वॉश नहीं की होगी, तो उसकी वजह से भी पेट में वर्म्स इन्फेक्शन और ब्रेन वर्म इन्फेक्शन हो सकता है। और थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रिकॉशन जो इसमें रहता है वो पीरियोडिक एल्बेंडाजोल ट्रीटमेंट बोलते हैं।
प्रिवेंशन,
मतलब हर आमतौर पे हर स्कूल में साल में दो बार एल्बेंडाजोल दिया जा रहा है, तो ये ज़रूर इंश्योर कीजिए कि आपके बच्चों को एल्बेंडाजोल साल में एक या दो बार लिया गया, पेट के मारे कीड़े की दवा, और ये दवा बड़े लोग भी ले सकते हैं, तो साल में एक या दो बार लेने में आपको कोई नुकसान नहीं है।
वो जो पेट के कीड़े मारने की दवा।
आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लीजिए, वो आपको प्रॉपर डोज और रेजिमेंट गाइड कर देंगे और आप साल में दो बार कम से कम लीजिए ताकि आपको ये इन्फेक्शन ना हो।
बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर सुमित इस अहम जानकारी के लिए। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। शुक्रिया।